उम्शन्ती साकार मुलिस स्टोरी सफलता का राज रणकपुर डाम के गाउं में एक ब्रामनी हर कारिय परमात्मा की याद में रहकर करती थी एक दिन उसकी सहली तारा उससे मिलने आती है बातो बातो में तारा ब्रामने से कहती है मुझे तो किसी काम में सफलता नहीं मिलती मैं क्या करू ब्रामने बूली अपने काम में सफलता पाने के लिए परमात्मा को याद करके अपनी दिन शर्या सेट करू क्योंकि उसके साथ कंबाइन रहे कर हर कार्य एक्यूरेट और सफल होगा तारा कहती है मैं अपने गुरु संतर रामदास की याद में रहती हूँ ब्रामने हसकर कहती है तुम भूद अभिमानी हो तारा कहती ये तुम क्या कह रही हो ब्रामने कहती है शरीर को याद करना भी भूद अभिमानी बनना है क्योंकि शरिर पांच भुतों का बना है तुम्हें आत्मा अभी मानी बन एक परमात्मा को याद करना चीहे क्योंकि परमात्मा सबसे उच्छा कारिय करते है तारा कहती कौन सा कारिय प्रामणी कहती है सारी तमों प्रदान दुन्या को सतों प्रदान सुखी बना देते है इस उचे कारे के कारण उनकी यादकार भी बहुत उचे उचे बनाए है तारा उच्सुपता से कहती है परमात्मा और क्या करते है प्रामने कहती है परमात्मा रूत्र ग्यान यक्ये रचकर ब्रमाद्वारा शुत्रों को ब्रामन बनाते हैं फिर ब्रामन देवता और देवतक शत्रिय बन जाते हैं इस प्रकार पुझ और पुचारी दो शक्तों में ड्रामा का राज आ जाता है जब तुम पुझ हो तब पुर्शोत्तम हो माया फिर पुझ से पुझारी बना देती है तारा दुखी होकर कहती ओहो गुरु के चकर में मैंने अपना समय व्यर्थ किया ब्रामने कहती है अब मर जीवाबन पुराने बातों को बुद्धी से भुल किसे बे देहदारी को याद नहीं करो परमात्मा के रचे रुद्र ज्यान यग्य में संपुर्ण स्वाह होकर शुत्रों को ब्रामन बनाने के सेवा करो वर्दाने मुरत्वन सबके प्रतिशुद्ध समकल्प रखो ब्रामने की बाते तारा को अच्चे से समझ में आगे उस दिन से तारा अपने को आत्मा समझ परमात्मा को याद करने लगी जिससे उसका हर कार्य सपल होने लगा इस काहने की शिक्षा ये है परमात्मा के साथ कंबाइन रहने से हर कार्य सबल और अक्यूरेट होता है अच्छा उम्शन